इस न्यूज के प्रायोशक है सुन परी टेलिकॉम अब आप पासकते हैं दिन भर की सारी खबरे अपने मोबाइल पर तो आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करें एटीन टीवी न्यूज एप और पाईए सारी जानकारी एटीन टीवी न्यूज मा आपनू स्वागाच्छे डीशा नगरपाली का वर्ड नम्ब नौमा स्वच्ता अब्यान ना उड़ी रहाचे दजागरा कोरोना महामारी ना वच्चे खुली गटरो गंदकी खत बदे छे बुगर्ब गटरो तो दूर खुली गटरो डांकवापन नगरपाली का असमर्थ समगर गुजरात मास गुजरात सरकार द्वारा सच्टा अब्यान अंतर्गत तंतोल मैनत करी रही छे त्यारे डिशा नगरपाली का स्वच्ता अभियान ना खुल्ल्याम दजक्रा उडावती होय तिवु देखाई रही छे त्यारे वर्षोती डिशा नगरपाली का द्वारा वड नंबर नौने साप सपई माटे अगणना करी नजर अंदज करती होय तिवा द्रश्यो सामे आवी रहा छे वड नंबर नौमा गंजीपुरा असरगी पार्क साहिल पार्क तथा अनने जग्याए खुल्ली गटरो गंद की आजे खत बदी उठी रही छे स्थानिक रही शो द्वारा अनेक वकत लागता वड़कता अधिकारियोंने लेखेत मौखेत जान करवामा आवी छे छताय हमेशानी जेम होती है ना चलती है ने मुझब निती अपनावामा आवे छे अने कोईपन जातनू द्यान आपवामा आवतू नती ज्यारे आके दुनिया कोरोना जेवी बयंकर माहमारी थी लोको संगर्स करी रहा छे त्यारे आविस्तन ना लोको आवी गंध की वच्चे रहवा मजबूर छे त्यारे डिशानगर पालिकाना बाहोस चीप ओफिसर द्वारा तातकालिक असरती वर्ड नंबर 9 नी रूबरू मुलाकत करी अने कायमी सापसपाई करवानी व्यवस्ता उभी करवामा आवे तेवी लोकों नी लागनी साथे मांगणी व्यक्त करवामा आवी रही छे रिपोर्टर आलताप में मन एटीन टीवी नियूस पालान पूल